दुनिया भर से क्रिकेट शायकीन की नज़र बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी पर थी जो ऑस्ट्रेलिया में हो रही है। Rohit Sharma पर्सनल रीजंस की वजह से TeamIndia की कप्तानी नहीं कर पाए। Jasprit Bumrah को कप्तानी दी गई और खुशखबरी ये है कि पर्थ से दो सौ पचानवे रन से TeamIndia ने पहले टेस्ट में जीत हासिल की। बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के मुतलिक बातचीत होगी। मेरे साथ इस पॉडकास्ट में मेरे मेहमान हैं स्पोर्ट्स और सियासत पर गहरी नज़र रखने वाले मंजी ठाकुर, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। आपका बहुत बहुत खुशामदीद।
शुक्रिया गौहर।
देखिए, दो सौ पचानवे रन से TeamIndia ने जीता। पहले अगर पहले दिन की बात करें उतना अच्छा स्टार्ट नहीं मिला, किस तरह से इसको आप डिस्कस करेंगे?
देखिए, सबसे बड़ी बात कि ऑस्ट्रेलिया का दौरा कभी भी आसान नहीं रहता, चाहे दुनिया की कोई भी टीम हो, हिंदुस्तान हो, पाकिस्तान हो, साउथ अफ्रीका हो, इंग्लैंड हो, ऑस्ट्रेलिया जाती है तो उनको ऑस्ट्रेलियन परिस्थितियों में खेलना पड़ता है, वहाँ के दर्शकों के बीच खेलना पड़ता है। तो और भारत के लिए तो ये चैलेंज था कि पहला ही टेस्ट मैच पर्थ में था, उसकी उसकी उसका जो रिकॉर्ड है पर्थ का वो कमाल का रहा है कि वही ऑस्ट्रेलिया वहाँ पर लगभग अजेय है, कभी कोई बड़ी मुश्किल होती है किसी भी टीम को वहाँ पर पर्थ में ऑस्ट्रेलिया को हराने में। तो उस हिसाब से देखा जाए तो ये ऐतिहासिक जीत है दो सौ पचानवे रन से, क्योंकि आप खुद ही बता रहे हैं कि पहली पारी जो है भारत की दो एक सौ पचास रन पे सिमट गई।
<laughs>
यहाँ से एक लंबी जर्नी भारत ने।
देखिए, जब टॉस हुआ तो Jasprit Bumrah जो है कप्तानी कर रहे थे, आपके मन में क्या चल रहा था? क्या जब टॉस जीत के उन्होंने बल्लेबाजी की और फिर TeamIndia उतना स्कोर नहीं कर पाई, Yashasvi Jaiswal ज़ीरो हो गए, Virat Kohli उतना नहीं कर पाए, तो आपके जहन में क्या चल रहा था? क्या आपको लग रहा था कि TeamIndia कहीं ना कहीं इस टेस्ट को अपने नाम कर लेगी?
नहीं, उस समय तो ये भरोसा नहीं हो रहा था। डेढ़ सौ रन, इसका मतलब मुझे लग रहा था कि ये मैच शायद हम हार जाएंगे, क्योंकि जैसा आपने कहा कि Yashasvi Jaiswal शून्य बनाकर आउट हुए, देवदत्त पडिक्कल जो है वो वो नहीं बना पाए, वो भी ज़ीरो पे आउट हुए। Virat Kohli जो कि वहाँ के अखबारों में छाए हुए थे वो भी पाँच रन ही बना पाए। तो कुल मिलाकर के जब थोड़ा सा अगर जिगरा दिखाया तो NitishKumarReddy ने दिखाया 41 और 37 बनाया जब RishabhPant ने, तो इन दोनों की वजह से डेढ़ सौ तक पहुंचा।
RishabhPant
बट वो टोटल ऐसा लग रहा था जैसे हम हार जाएंगे, हो सकता है थोड़ा संघर्ष करें लेकिन हार जाएंगे वहाँ पर जब पहली पारी ख़त्म हुई हिंदुस्तान की तब।
हम्म।
लेकिन उसके बाद की कहानी तो आगे आप डिस्कस करेंगे।
<laughs> देखिए, पहली इनिंग ख़त्म हुई और TeamIndia उतना अच्छा नहीं कर पाई, लेकिन बॉलिंग में क्या सरप्राइज दिया Jasprit Bumrah को ने। Jasprit Bumrah कैप्टन है, फिर आके बॉलिंग अटैक ऐसा कर देते हैं कि पूरी टीम को you know डरा के रखते हैं।
Jasprit Bumrah आज की तारीख में दुनिया भर के सबसे आला दर्जे के गेंदबाज में से एक हैं और वो उन्होंने साबित भी किया। देखिए, ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में पचास रन से कम पे टोटल पे पहली पारी में पहले पाँच विकेट गिरना, पचास रन से कम पे मैं बोल रहा हूँ, ये मुझे लगता है कि पिछले 1980 के बाद से सिर्फ दूसरी बार ऐसा हुआ है। इससे पहले एक बार हुआ था किंगस्टन में, वो सत्रह रन पे पाँच विकेट गिरे थे साउथ अफ्रीका के खिलाफ शायद शायद। तो उसके बाद आपने ऑस्ट्रेलिया को ना मतलब हैरत में डाल दिया, सरप्राइज कर दिया। और उसके बाद न देखिए, सिर्फ एक गेंदबाज अगर अच्छी गेंदबाजी करे तो विकेट्स नहीं मिलते हैं। दूसरे छोर से सिराज ने, हर्षित राणा ने बहुत अच्छी सधी हुई गेंदबाजी की। सिराज ने तो कुछ विकेट्स भी लिए, तीन विकेट लिए पहली पारी में।
तीन विकेट्स लिए। पहली बारी में तीन ही, दूसरी में शायद तीन तीन।
तो पहली आ, लेकिन प्रेशर बनाए रखा उन्होंने।
हाँ हाँ एक एक साइड से वो उस you know pace को कंटिन्यू करते हैं।
तो पहली पारी में जब सात विकेट गिर गए पहले दिन में, तो ऑस्ट्रेलिया के लिए बहुत बड़ा झटका था और पहली पारी उनकी ख़त्म हो गई एक सौ चार बार रन पे।
हम्म हम्म।
तब वो जो अड़तालीस रन या सैंतालीस रन की जो लीड थी इंडिया की, वो बहुत बड़ी लीड थी। और क्योंकि उस पिच पर जहाँ पर पहले दो दिन तो बॉल जो है बहुत पढ़कर तेज़ निकलती है और वहाँ पर कंडीशंस ऐसे थे, फिर जब थोड़ा आसान होता है, क्योंकि वहाँ पर बोल रहे थे, कमेंटेटर्स भी बता रहे थे, एक्सपर्ट्स भी बता रहे थे कि जो गेंद है कुकाबुरा, उसकी जब सिला सीवन जो है, सिलाई जो है, वो जब थोड़ी ढीली पड़ती है पच्चीस छब्बीस ओवर के बाद, उसके बाद बैटिंग थोड़ी आसान हो जाती है, बॉल ढीली पड़ जाती है, उतना तेज़ सीम मूवमेंट नहीं होता वहाँ पर।
हम्म
तो वो थोड़ा ये माइंड में लेकर के Yashasvi Jaiswal और KL Rahul उतरे थे। Yashasvi Jaiswal ने भी अपने स्टांस में, जो कि अपने बॉडी से बाहर खेलते हुए, शॉट्स खेलते हुए आउट होते पहली पारी में, दूसरी पारी में वैसा नहीं किया उन्होंने, एक आध शॉट ही वैसा लगाया होगा बॉडी से बाहर। तो बहुत ही आराम से खेल रहे थे, बहुत ही तकनीक के साथ खेल रहे थे। और KL Rahul तो क्लास है ही,
हम्म। दूसरी इनिंग जब शुरू हुई तो बल्लेबाजों पे थोड़ा सा वो वो शायद उस पिच को पढ़ पाए और Yashasvi Jaiswal जो ज़ीरो हुए थे उन्होंने हंड्रेड मारा।
हंड्रेड नहीं डेढ़ सौ रन बनाए, एक सौ साठ रन, एक सौ
हाँ एक सौ एक सौ साठ प्लस। तो एक बाईस साल का लड़का पर्थ में जाके ऐसा स्कोर करता है, कहाँ देखते हैं आप उसका फ्यूचर?
तेंदुलकर। वो हमारे, देखिए मैं आपको कह रहा हूँ, भारतीय क्रिकेट का जो भविष्य है ना, दो तीन बैट्समैन पर आप आंख मूंद करके आप भरोसा कर सकते हैं। एक शुभमन गिल, Yashasvi Jaiswal, बहुत ही आगे चल के बहुत ही ब्राइट फ्यूचर है इनका, चाहे वो बॉल किसी भी कलर की हो, वाइट हो, पिंक हो या रेड हो, तो इन तीनों ही फॉर्मेट में अच्छा खेलते हैं Yashasvi Jaiswal और शुभमन गिल दोनों।
आप आपने शुभमन गिल का ज़िक्र किया। TeamIndia पर्थ में टेस्ट खेल रही है, ना शुभमन गिल है, ना आर अश्विन है, ना सरफराज खान है, फिर भी मैच जीत रही है।
ये बेंच स्ट्रेंथ है ना इंडिया की, बहुत ज़बरदस्त बेंच स्ट्रेंथ है।
तो
आप देखिए, शुभमन गिल चोटिल थे, रो, रो, रोहित नहीं थे, और सरफराज खान हालांकि वो पहले सीरीज़ में न्यूजीलैंड के खिलाफ जो सीरीज़ है उसमें सिर्फ एक बार स्कोर कर पाए, तो शायद ये भी वजह था कि उनको बिठाया गया। लेकिन जो एक एज कैप्टन और एज, हमारे Bumrah ने और एज कोच गंभीर ने जो फैसले लिए, नए दो लड़कों को चांस दिया पहले ही मैच में, तो ये हर्षित राणा पहला टेस्ट मैच खेल रहे थे, उन्होंने अच्छी गेंदबाजी की और सधी हुई।
बॉलर हम्म
NitishKumarReddy ने ये बहुत हमें, मैं देख रहा था उनकी गेंदबाजी जो है वो सधी हुई गेंदबाजी है। वो एज पहले वो रणजी टीम में जो खेलते थे आज से सात आठ साल पहले, तो वो ओपनर बैट्समैन थे और उन्होंने अपने आप को ग्रूम किया एज बॉलर भी, मतलब एज ऑलराउंडर, और अब वो छः नंबर या सात नंबर पे बैटिंग करते हैं, लेकिन वो डेनिस लिली के अंदाज में बॉलिंग भी करते हैं। उनका जो रनअप है आप देखेंगे अगर तो डेनिस लिली की तरह है। एक्यूरेसी थोड़ी कम है, स्पीड थोड़ी कम है, पर मुझे लगता है कि उम्र थोड़ी एक दो साल और मेहनत करेंगे तो स्पीड भी पालेंगे। 125 127 के आसपास बॉलिंग करते हैं, तो इंडियन पिचेस पे शायद उतना कामयाब ना हो पाए, बट हाँ ठीक है।
एक खिलाड़ी हैं जिसको सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा ट्रोल किया जाता है, KL Rahul को।
हाँ।
मुझे लगता है जब वो शॉट खेलता है बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ खेलता है, उनमें क्लास है। तो जब प्रेशर इनिंग्स खेलनी थी तो उन्होंने बड़ा TeamIndia को बड़ा सपोर्ट दिया और बिगनिंग में अच्छा स्टार्ट दिया। तो KL Rahul को आप किस तरह से देखते हैं और इस टेस्ट में किस तरह से वो परफॉर्म कर रहे हैं?
देखिए, KL Rahul की जो बैटिंग का स्टाइल है ना, जो स्कूल है, वो राहुल द्रविड़, चेतेश्वर पुजारा, इस इस स्कूल के बैट्समैन है। वो आराम से अपना अपनी पारी को बिल्ड करते हैं।
हम्म
तो मेरे ख्याल से ट्रोल करना, देखिए ट्रोल तो होता है, कोई भी ट्रोल हो जाता है आजकल तो सोशल मीडिया ऐसा ना, किसी को भी ट्रोल कर देता है। बट चूँकि फेल थे पिछले सीरीज़ में, फेल हो गए थे पहली पहले मैच में, तो इसलिए शायद ट्रोल किया गया होगा। लेकिन क्लास तो क्लास है, आज से नहीं, वो क्लास हर बार दिखाते रहे हैं। और कुछ बैट्समैन ऐसे होते हैं जिनका बल्ला बोलता है, वो जवाब, सवालों के जवाब जो है वो अपने मुंह से नहीं देते हैं, वो बल्ले से देते हैं।
हम्म
तो इन्होंने बल्ले से जवाब दिया है कि देखो मैं उसी स्कूल का बैट्समैन हूँ जिसमें राहुल द्रविड़ टिक के बैटिंग करते थे, अच्छे शॉट सिलेक्शन होते थे। अब ह्यूमन एरर तो हर जगह होता है, तो ट्रोल करना तो गलत है।
वसीम वसीम अकरम कमेंट्री कर रहे थे और कह रहे थे कि जो पर्थ में सेंचुरी बनाता है या जो पर्थ में अच्छी बॉलिंग करता है वो Australian you know front page पे होते हैं न्यूज़पेपर्स पे। तो किंग कोहली भी छा गए।
किंग कोहली के लिए तो करियर सेविंग पारी थी उनकी, अगर वो नहीं खेलते, क्योंकि पहली पारी में पाँच रन बनाकर आउट हुए थे। किंग कोहली अब किंग इसलिए कहे जाते हैं ना क्योंकि कंट्रीब्यूशन है इंडियन क्रिकेट में, और पर्सनल लेवल पे हो या टीम के रूप में।
कंट्रीब्यूशन है उनका।
लेकिन अगर किंग कोहली की बात कर रहे हैं, वो वहाँ के सारे अखबारों में छाए हुए थे, आपने देखा फ्रंट पेजेस पे थे।
हम्म फ्रंट पेज पे आए थे।
लेकिन एक रिकॉर्ड मैं जिक्र करना चाहूँगा, दर्शकों को मालूम है कि नहीं पता नहीं, कैच टपकाने के मामले में भी अभी जो कैच टपकाया ना इन्होंने <laughs> तो उसमें भी एक रिकॉर्ड कायम कर दिया उन्होंने।
हाँ पहला।
दुनिया में 2011 के बाद से जो अगर जो 100 आपके पास चांसेस आए हैं, वैसे एक डेटा है कि अगर कैच टपकाने के मामले में कोहली साहब नंबर टू पे है, नंबर वन पे है जेम्स एंडरसन, नंबर टू पे Virat Kohli. 26 परसेंट कैच टपकाए उन्होंने, यानी अगर 100 कैच उनके पास आए तो 26-27 कैच टपकाए उन्होंने। तीसरे नंबर पे एलिस्टर कुक है, वो तो ये जो है ना एक कमाल का स्टैट है।
BorderGavaskarTrophy में हमें चारों के चार मैच जीतने हैं और तब जाके पाँच पाँच हाँ तब जाके हम डब्ल्यूटीसी में क्वालिफाई करेंगे।
पाँच पाँच में से चार कम से कम। <laughs>
क्या आपको लग रहा है इतनी अच्छी बिगिनिंग मिली है, हम कर पाएंगे?
देखिए, अब क्रिकेट कहते हैं ना कि क्रिकेट जो है अनिश्चितताओं का खेल है, तो ये भी हो सकता है कि ऑस्ट्रेलियन जो है ना कंगारू जो है वो पलटवार करेंगे एडिलेड में, एडिलेड में कमबैक कमबैक करेंगे।
अनिश्चितताओं का खेल है। <laughs> खेल है। कम बैक ही कर सकते हैं। हम्म।
उनके पास वो ऑस्ट्रेलियंस को आप नहीं जानते, वो बड़े कड़ी मिट्टी के बने होते हैं। वो ऐसे एक मैच हरा दिया, पर्थ में हरा दिया तो एडिलेड भी हार जाएंगे, ब्रिस्बेन भी हार जाएंगे, सिडनी भी हार जाएंगे, ऐसा नहीं है।
वो हर्षित वो हर्षित हर्षित राणा जब बॉल कर रहे थे स्टार्क को, तो स्टार्क उनको बोल रहे कि I bowl faster than you <laughs> बोल रहे थे।
<laughs> नहीं, ये तो स्लेजिंग तो कमाल की चली है।
हाँ।
क्यों? और आपके Yashasvi Jaiswal ने नहीं कहा कि तुम्हारी बॉल उतनी तेज नहीं आ रही है।
हाँ, स्लो, हाँ, स्लो आ रही है। ओवरऑल अगर हम देखा मतलब BorderGavaskarTrophy का जो स्टार्ट मिला, काफ़ी क्रिकेट के जो लवर्स होते हैं वो वेट कर रहे होते हैं कि कब ये दिन आएगा। तो ओवरऑल अगर हम देखा जाए तो भारत ने एक अच्छा स्टार्ट दिया,
स्टार्ट इसलिए बहुत ज़रूरी था, हिस्टोरिक तो है ही, ज़रूरी इसलिए था कि हम लोग Virat Kohli के फॉर्म को लेकर चिंतित थे। न्यूजीलैंड के खिलाफ एक बार 77 बनाया और चले नहीं, डबल डिजिट में भी शायद नहीं पहुंचे, तो वो एक बहुत बड़ी चिंता का कारण था। अभी वहाँ पर प्राइम मिनिस्टर्स इलेवन के खिलाफ गुलाबी गेंद से दो गेंद दो मैच दो दिनों का मैच होगा, एक अभ्यास मैच, उसमें रोहित और शुभमन गिल ज़रूर खेलेंगे और वो चेक करेंगे। एडिलेड में जो है वो डे नाइट टेस्ट मैच होना है, गुलाबी गेंद से होगा, पिंक बॉल से, तो वो देखना है। और सबसे बड़ी बात कि इंडिया तीन ज़ीरो से घरेलू सीरीज़ हार के गई थी न्यूजीलैंड से, तो हमारा मनोबल, हमारे लोगों का टीम में भरोसा थोड़ा डगमगा सा गया था कि भाई
कॉन्फिडेंस लेवल थोड़ा सा चला जाता है।
चला जाता है, तो वो एक कॉन्फिडेंस लेवल गेन किया होगा। हमारे गेंदबाजों ने देखा होगा कि पर्थ में अपन ऐसे करके आउट कर सकते हैं ऑस्ट्रेलिया को। हिस्टोरिकली कैसे कैसे चालीस रन से भीतर उन्होंने पांच विकेट गिरा दिए। दूसरी बारी में आपने देखा कि हमने दो सौ पचानवे रनों से शिकस्त दी। जिस पिच पर, जिस विकेट पर इंडियन बैट्समैन ठीक से खेल गए, उन्होंने बहुत बड़ा टारगेट दिया पाँच सौ चौंतीस रन का, तो वो बहुत बड़ा काम है। दो सेंचुरीज आई हैं, दो हाफ सेंचुरी भी आई हैं, है ना। तो जो तीसरी पारी खेली उस पिच पर, उसके बाद लगता है कि एडिलेड में हम लोग ठीक ठीक से
क्या लगता है आपको कि शुभमन गिल या Rohit Sharma, Rohit Sharma तो इन हो जाएंगे, बाहर किसको रखेंगे?
Rohit Sharma इन होंगे, जाहिर है। बाहर करेंगे पडिक्कल को, मुझे ऐसा लगता है पडिक्कल बाहर होंगे।
गिल को क्या?
शुभमन गिल पर थोड़ा संशय है मुझे, क्योंकि अब किसको, बाकी किसको हटाएंगे, क्योंकि अगर बॉलिंग ऑलराउंडर के तौर पर नीतीश रेड्डी खेल रहे हैं तो उनको हटाना मुश्किल है, और आप किसको हटा सकते हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि एडिलेड टेस्ट में ओपन तो Yashasvi Jaiswal और Rohit Sharma करेंगे, लेफ्ट राइट कॉम्बिनेशन होगा, वन डाउन KL Rahul आएंगे, और Virat Kohli सम्राट हैं, एम्परर को कौन अपनी जगह से हिला सकता है, तो वो रह अपनी जगह पर रहेंगे।
हम्म हम्म हम्म
बाकी मुझे लगता है ऐसा कि अगर स्पिनर की बात है, WashingtonSundar की जगह मुझे फिक्स नहीं लग रही। हो सकता है उसकी जगह या तो आप जाडेजा को टीम में देखें या फिर अश्विन। ज़्यादा चांस अश्विन का है, seventy percent thirty percent chance Jadeja का है। WashingtonSundar हालांकि बैटिंग अच्छी कर लेते हैं, बट मुझे लगता है एडिलेड में उनके लिए जगह नहीं है।
रेस्ट ऑफ द जो टेस्ट होने वाले हैं, की प्लेयर्स आपकी नज़र में कौन कौन रहेंगे?
जाहिर है किंग किंग जो है वो फॉर्म में आ चुके हैं, तो मेरी निगाह रहेगी Virat Kohli.
हम्म और ऑस्ट्रेलिया बड़ा फेवरेट है उनको।
हाँ, उनको बड़ा मज़ा आता है ऑस्ट्रेलियन बॉलर्स की मारकुटाई करने में, तो मुझे लगता है कि कोहली कोहली पर नज़र रहेगी।
हम्म
KL Rahul, वो उन्होंने अपनी लय हासिल कर ली जो एक रिदम खो गया था, और बेशक Yashasvi Jaiswal. Rohit Sharma को टाइम लगेगा।
बॉलिंग में?
बॉलिंग में Bumrah तो फेवरेट है भाई, बॉलिंग में Bumrah एक बार फिर से कमाल करेंगे। मैं जो अब दिख रहा हूँ कि जो एडिलेड का विकेट है उसके हिसाब से सिराज कुछ अच्छा करेंगे। उनको हाइट, उनको उछाल मिलता है, उनको उनकी एक्यूरेसी भी ठीक, थोड़ा सा लेग साइड में कभी कभी बॉलिंग करते हैं ज़्यादा, बट उनको जो उछाल मिलेगा उसके हिसाब से सिराज पे हमारी नज़र रहेगी।
हम्म हम्म BorderGavaskarTrophy ऑस्ट्रेलिया में जारी है। TeamIndia ने पहले टेस्ट में जीत हासिल की बड़े मार्जिन के साथ, और रेस्ट ऑफ द टेस्ट में क्या हाल होने वाला है और किस तरह के जो हमारे बैटर्स हैं, बॉलर्स हैं, किस तरह से परफॉर्म करेंगे, हम एक और पॉडकास्ट में आपके साथ हाजिर हो जाएंगे। अगर आपने awaz the voice को सब्सक्राइब नहीं किया है, ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए, ऐसे इन्फॉर्मेटिव पॉडकास्ट के लिए awaz the voice को सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you sir.